ये लेक्चर नंबर थर्टी टू है इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज़ का और इस लेक्चर में हम लोग electric dipole का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। तो electric dipole, ठीक है। तो electric dipole क्या होता है? A system of two charges plus Q and minus Q separated by a small distance, इसको बोलते हैं हम लोग electric dipole, ठीक है ना। तो ये जो डिस्टेंस होता है इसको यूजुअली टू ए या टू डी से डिनोट करते हैं, तो मैं इसको टू ए से डिनोट कर रहा हूँ, है ना। तो a system of two equal magnitude के charges but of opposite signs separated by small separation. अब स्मॉल एक रिलेटिव वर्ड है, लेकिन स्मॉल का मतलब समझ में आ जाएगा जब हम लोग electric dipole का इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल वगैरह निकालें। तो electric dipole system of two charges separated by small distance is called electric dipole, ठीक है ना। कुछ क्वेश्चन में नहीं बोला जाएगा तो हमेशा मान लेना कि आप जिस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकाल रहे हो, उस पॉइंट का distance from this dipole is very large compare to ये डिस्टेंस, ठीक है। तो ये हो गया electric dipole. तो electric dipole के लिए हम लोग एक क्वांटिटी डिफाइन करते हैं जिसको बोलते हैं dipole moment. तो याद रखना, इसको electric dipole, इसको electric dipole नहीं बोलते, इस पूरे सिस्टम को electric dipole बोलते हैं, ठीक है। तो dipole moment एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो dipole moment को पी से नोट करते हैं। तो इसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन, तो मैग्नीट्यूड क्या है और डायरेक्शन क्या है। तो मैग्नीट्यूड इसका होता है positive charge into product of sorry product of positive charge और डिस्टेंस बिटवीन द चार्जेस, ठीक है ना। तो एक पॉजिटिव चार्ज का वैल्यू ले लो और डिस्टेंस बिटवीन द चार्जेस जो टू है वो ले लो, इसको बोलते हैं मैग्नीट्यूड। और डायरेक्शन होता है फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव, ठीक है, from negative charge to positive charge, ये हो गया डायरेक्शन, है ना। तो electric dipole का कॉन्सेप्ट यही है, दो point charge separated by small distance और दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल होंगे, साइन में अपोजिट। और हर electric dipole के लिए हम लोग dipole moment डिफाइन करते हैं और dipole moment का डेफिनेशन ये है, ठीक है। अब इसके ऊपर मैं एक दो इलस्ट्रेशन दिखाता हूँ। तो सपोज़ आपको ये माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू है और इनके बीच का सेपरेशन जो दिया हुआ है वो एक्स दिया हुआ है, ठीक है। और इसका electric dipole पूछा गया, तो इसका electric dipole क्या हो जाएगा, क्यू इंटू एक्स, ठीक है। और डायरेक्शन क्या हो जाएगा, फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव, और इस केस में ये आई कैप के लेंगे, तो Q into X I cap, ठीक है। अब किसी किसी क्वेश्चन में एक से ज़्यादा पेयर आपको दिख सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे माइनस ऐसा मिल गया, ये माइनस क्यू, ये प्लस क्यू बाई टू, ये भी प्लस क्यू बाई टू, ठीक है। तो इस सिस्टम का आपको निकालना है electric dipole moment, वही dipole moment है ना। तो आप इसको क्या करो, इसको दो पेयर्स में तोड़ दो, ठीक है। ये जो माइनस क्यू है उसको minus Q by two plus, मतलब माइनस क्यू बाई टू दो बार लिख सकते हो इसको, है ना, तो एक माइनस क्यू बाई टू इसके हाथ एक डायपोल बना लेगा और एक माइनस क्यू बाई टू इसके हाथ बना लेगा, ठीक है। इसका dipole moment हो जाएगा इस वाले पार्ट का, नेगेटिव से पॉजिटिव इस तरफ मैग्नीट्यूड हो जाएगा क्यू बाई टू इंटू, मान लेते हैं ये एक्स है और ये भी एक्स है, है ना, तो Q by two into X, और यहाँ पे नेगेटिव टू पॉजिटिव इस तरफ कुछ आ जाएगा Q by two into X. तब ये भी डायपोल है, ये भी डायपोल है, तो दोनों का, क्योंकि dipole moment वेक्टर क्वांटिटी दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है ना। तो रिजल्टेंट जो होगा वो कुछ एक इस तरफ है डाउनवर्ड है और एक इस तरफ है ना, तो रिजल्टेंट कुछ ऐसा आएगा, ठीक है, root two Q by two into X, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, ये क्यू बाई टू था, ये क्यू बाई टू था, तो इस माइनस क्यू को हम लोगों ने दो क्यू बाई टू में तोड़ दिया है ना, minus Q by two minus Q by two है ना। एक माइनस क्यू बाई टू इसके हाथ जोड़ा बना लेगा और दूसरा माइनस क्यू बाई टू इसके हाथ बना लेगा, ठीक है। आपको एक ही जगह ड्रॉ करना है तो ड्रॉ करो, एक्चुअली में आपको यहीं पे ड्रॉ करना है तो ठीक है, ये एक जोड़ा है और ये दूसरा जोड़ा, ठीक है। ऑफकोर्स ये दोनों सेम पोजीशन पे होंगे, है ना। तो ऐसे करके हम लोग किसी भी कॉन्फ़िगरेशन का, ठीक है, electric dipole moment निकाल सकते हैं ना। अब इसके बारे में सोचना नहीं, ये तो आपका डेफिनेशन है, बस this is how electric dipole moment has been defined. हाँ, अब electric dipole moment का ज़रूरत क्या पड़ता है, ये आगे जब हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे ड्यू टू electric dipole और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालेंगे, वहाँ पे हमको दिखेगा कि ये कौन, ये प्रोडक्ट बार बार आता है, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं हम लोग, electric dipole का मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट जो बेसिकली electric dipole जो हम लोग डिफाइन किए ना, ये आगे इलेक्ट्रिक फील्ड में और electric potential due to a dipole में आता रहेगा, तो इसलिए इसको हम लोगों ने डिफाइन किया, ठीक है, ताकि आगे इसके टर्म्स में एक्सप्रेशन लिखना आसान हो, है ना। तो अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग electric dipole के कारण किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होगा वो निकालेंगे।
आप कुछ भूल रहे हो।
ईमानदारी से बताना, करना है नहीं करना?
करना है, करना है।
तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?